बारती क्रिकेटीम के पूर्फ कप्तान विराट कोहली पिछले काफी समय से अपनी बल्ले बाजी की वज़े से चर्चा में है इंटरनाशनल क्रिकेट में तीनों ही फॉर्मैट्स में वो रन बनाने से जूचते नज़र आए हालिया इंडियन प्रिमेर लीग में भी उनके बल्ले से रन नहीं निकले वहीं पूर्फ पाकिस्तानी कप्तान शाहिद अफरीदी ने अपना मुँ ऐसा चलाया है जो बेहत शर्मनाक है और कोहली के अटिटूड पर सवाल खड़े कर दी है अब अफरीदी भले ही अपने समय के दिगज हैं लेकिन विराट कोहली भी आज के समय के बहतरीन खिलाडी है लेकिन अफरीदी ने विराट को लेकर बात करते हुँए कहा कि क्रिकेट में आटिटूड सब्सज़ादा मायने रखती है यही वो एक चीज है जिसके बारे में सबसे ज़ादा बात करता हूँ क्या आपके अंदर क्रिकेट को ले कर वो एटिट्यूड है या फिर नहीं वो कोहली जो अपने करियर की शुरुवात में दुनिया के नमबरे खिलाडी बनने के लिए खेला करते थे क्या अब भी उसी प्रेटा के साथ अपनी क्रिकेट को खेल रहे हैं विराट ने इस साल तीन टेस्ट की पांच पारियों में महस 189 रन बनाए है जिसमें सरवाधिक स्कोर उनका 89 रहा है छे बंडे माच किलने के बाद तेस की ओसत से उनके खाते में 142 रन है जिसमें 65 रन उनकी सबसे बड़ी पारी विराट को लेकर अफरीदी ने विवाधित बयान देते हुए काया कि अब वो बस आराम करने और वक्त काटने की सोच रखते है यह एक बहुत बड़ा ही सवाल है उनके पास ग्लास है लेकिन क्या वो अब वापस तो नंबर एक खिलाडी बनना भी चाहते हैं या नहीं या पिर उनको यह तो नहीं लगने लगा कि उन्होंने जीवन में सारी चीजों को हासिल कर लिया है अब तो बस जीवन में आराम से रहे और वक्त काटी है यह सब कुछ सिर्फ एटिट्यूट पर ही मिलबग करता है अब शाहिद अफरीदी के इस बयान का विराज तो अब बल् करना थोड़ा सा एक अलग चीज हो जाएगी लेकिन शाहिद अफरीदी को यह भी समझना चीए कि वही बिराट है जो ऑस्ट्रेलिया में जाकर 10 सीरीज में जीद का पर्चम लहरा के आयते हैं अगर शाहिद अफरीदी तने बड़े खिलाड़ी अपने आपको मानते हैं तो